नमस्ते बच्चों, मैं Dr.Seema choudhary, सह आचार्य संस्कृत, राजकीय महाविद्यालय बूंदी। अभी तक हमने kumarsambhava के पंचम सर्ग के चौरासी श्लोकों का अध्ययन कर लिया है और इन अभी तक के श्लोकों में यही बताया गया है कि पार्वती जो है वो शिव को पति रूप में वर्ण करने के लिए जो जो प्रयास कर रही थी उन सभी को इन श्लोकों में बताया गया है। और जब वो इस प्रकार की कठोर तपस्या कर रही थी तो ब्रह्मचारी के वेश में जो तपोवन है जहाँ पर कि वो पार्वती तपस्या कर रही थी, वहाँ ब्रह्मचारी के वेश में भगवान शिव आते हैं और वे उनसे कुछ प्रश्न करते हैं कि क्यों वो शिव को वरण करना चाहती हैं और कई प्रकार से भगवान शिव की निंदा करते हैं। निंदा किस लिए करते हैं? जिससे वो पार्वती को ये बता सकें कि भगवान शिव में ऐसा कुछ भी नहीं है जिसके लिए वो उन्हें पति रूप में वर्ण करना चाह रही हैं। इसी प्रसंग में जो अंतिम श्लोक था वो चौरासी जो श्लोक है उसमें जो पार्वती है वो कहती है कि भाई जो निंदा सुनता है किसी व्यक्ति की वह भी पाप का उतना ही भागी होता है जितना कि कहने वाला होता है। तो इस प्रकार से वो भगवान शिव की निंदा नहीं सुनना चाहती हैं और जहाँ वो ब्रह्मचारी उनसे प्रश्न कर रहा है वहाँ से हट कर के जाना चाहती हैं। तो वो कहती हैं जो ब्रह्मचारी है उससे कि मैं स्वयं ही यहाँ से चली जाती हूँ, ऐसा कह कर के पार्वती वहाँ से जाने को तैयार होती है। लेकिन जो शिव हैं इससे पूर्व अपने वास्तविक स्वरूप को धारण कर लेते हैं और मुस्कुराते हुए जाती हुई पार्वती को रोक लेते हैं। ये बात बच्चों अभी तक के श्लोकों में हमने पढ़ी है और अंतिम श्लोक में यही कहा है कि जो पार्वती हैं वो जाते पार्वती को जो जाने को उद्यत हो गई हैं उन्हें रोकते हुए भगवान शिव उन्हें उनके हाथ को पकड़ लेते हैं और जाने से उन्हें रोक लेते हैं। क्यों? क्योंकि वे अब इतने प्रश्नों के उपरांत अपने मूल स्वरूप में आ जाते हैं और पार्वती को रोकने का प्रयास करते हैं। इससे आगे अब आप इस श्लोक में देखिए। तम वीक्ष्य वे पथुमति सरसांगयष्टि निक्षेपणाय पद्म उद्धृतम उद्वहन्ति मार्गाचल व्यतिकरा अकुलितेव सिंधुः शैलाधिराज तनया न ययो न तस्थौ।
इसका अन्वय देखिए बच्चों। तम वीक्ष्य वेपथुमति सरसांग यष्टि निक्षेपणाय उद्धृतम पद्म उद्वहन्ति शैलाधिराजतनया मार्गाचल चल व्यतिकराकुलिता सिंधुरिव न ययो न तस्थौ। तो तम यानी उस वीक्ष्य है, उसको देख करके, किसको देख करके? जो मनोवांछित शिव हैं उनको वीक्ष्य देख करके, वे पथुमती कांपने वाली या कांपती हुई वो पार्वती, सरसांग यष्टि ही और कैसी हो गई? सारे अंगों से पसीने से युक्त शरीर वाली हो गई। अर्थात उनके शरीर, सारे शरीर में संपूर्ण शरीर जो है वो पसीने से युक्त हो गया। और निक्षेपणाय जो आगे रखने के लिए, अर्थात उद्धृतम उठाए हुए अपने पैर को वो उद्वहंती, जिसने चलने के लिए निक्षेपणाय उद्धृतम, जो आगे चलने के लिए जिसने अपना पैर उठा लिया था, ऐसी पैर वाली वो पर्वतराज की पुत्री पार्वती जो है वो कैसी हो गई? शैलाधिराज तनया, ऐसी वो शैल यानी पर्वतराज की तनया पुत्री पार्वती मार्ग चला व्यति आकुलिता, जो मार्ग में पड़े हुए अचल पर्वत के द्वारा व्यतिकर अवरोध आने के कारण रोकी गई आकुलिता सिंधु इव, आकुलित नदी के समान हो गई, जो न ययो, जो न तो चल सकती थी और न ही न तस्थौ, न ही खड़ी रह सकती थी या उस स्थान को छोड़ सकती थी। तो इसके बाद क्या हुआ बच्चों, जो भगवान शिव जब अपने वास्तविक स्वरूप में आ गए तो उनको जब पार्वती ने देखा तो उनकी स्थिति कैसी हो गई? वो कांपते हुए शरीर वाली हो गई, संपूर्ण शरीर में उनके पसीना आ गया और वो अपने कदमों को जो आगे बढ़ाना चाहती थी वो उन्हें न तो आगे बढ़ा सकी और न ही पीछे ले जा सकी। उनकी स्थिति उसी प्रकार से हो गई जैसे नदी जो बह रही है उसके मार्ग में क्या आ जाता है, अचल पर्वत आ जाता है और वो किसी भी प्रकार की स्थिति में नहीं रहती है वो नदी उस समय कि एक बार को वो आगे चले या वहीं पर रुक जाए। तो वही स्थिति जो पार्वती हैं उनकी हो गई। फिर से इसका अर्थ देखिए, तम वीक्ष्य उन जो मनोवांछित जिनको शिव को वो चाह रही थी प्राप्त करना, उन्हें वीक्ष्य देख करके उनकी स्थिति कैसी हो गई? वे पथुमती कांपने वाली हो गई। वो कांपते हुए और सरसांग यष्टि जो संपूर्ण अंगों से पसीने से युक्त हो गई, अर्थात उनके सारे शरीर में पसीना आ गया। और निक्षेपणाय आगे रखने के लिए जो उद्धतम उठाए हुए अपने कदम को या पैर को उद्वहंती ढोती हुई वो मानो कैसी स्थिति हो गई? शैलाधिराज तनया, उस शैलपुत्री की पर्वत राजपुत्री पार्वती की स्थिति इस प्रकार से हो गई कि मार्ग चल व्यतिर आकुलिता, जैसे मार्ग में पड़े हुए अचल पर्वत के द्वारा व्यतिकर अवरोध होने के कारण आकुलिता सिंधु इव, जैसे नदी होती है उसी प्रकार की उनकी स्थिति हो गई। क्या कि न ययौ, न तो वह चल सकती थी आगे और न तस्थौ, न ही वहाँ खड़ी रह सकती थी। तो बच्चों, यहाँ पर प्रियतम को अकस्मात सामने देखकर नायिका की स्थिति कैसी हो जाती है, इसका कालिदास ने हृदय आकर्षक चित्र खींचा है। पार्वती की स्थिति की तुलना उस पर्वतीय नदी से की है जो कि अत्यंत प्रवाह के साथ बह रही थी और अकस्मात ही पहाड़ के आ जाने से रुक गई। कैसी हो गई वो स्थिति? न तो वह आगे जा सकती है और न ही पीछे हट सकती है। जो ये श्लोक है बच्चों, इसमें उपमा अलंकार का प्रयोग किया गया है। पार्वती यहाँ उपमेय है और सिंधु उपमान है। इस प्रकार यहाँ उपमा के जो चारों अंग हैं वो विद्यमान होने से पूर्ण उपमा अलंकार है। और ये जो kumarsambhava का पंचम सर्ग हमने पढ़ा है, उसमें जो प्रथम श्लोक था उससे लेकर के और जो चौरासी श्लोक आज से पूर्व जो हम पढ़ चुके हैं, उन सभी श्लोकों में वंश वंशस्थ छंद का प्रयोग हुआ है। और इस पद्य में ये जो श्लोक है इसमें और आने वाला जो अगला श्लोक है उसमें वसंत तिलका छंद का प्रयोग हुआ है। तो सामान्य रूप से आप ये याद रख सकते हैं कि प्रथम जो श्लोक है उससे लेके चौरासी श्लोक तक तो वंशस्थ छंद है और इसके पश्चात इन दो श्लोकों में वसंत तिलका छंद है। क्यों है बच्चों? क्योंकि जो सर्ग है उसके अंत में ये महाकाव्य का लक्षण होता है कि उसके अंत में आपको छंद को बदलना पड़ता है और उसी को यहाँ घटित करते हुए ये बताया है कि जो प्रथम से लेकर चौरासी श्लोक थे उनमें तो वंशस्थ छंद है और इन अंतिम दो श्लोकों में वसंत तिलका छंद है। तो इस श्लोक में वसंत तिलका छंद है जिसका कि लक्षण है उक्ता वसंत तिलका तब जा जगौ ग। व्याकरण की दृष्टि से देखें तो यहाँ वीक्ष्य में वी, ईक्ष और ल्यप प्रत्यय है। वे पथु में वे प्र और अथुच है। वे पथुमति में वे पथु मतुप और नी प्रत्यय है। निक्षेपणाय में नी धातु क्षिप नी उपसर्ग क्षी धातु और ल्युट प्रत्यय है। चतुर्थी का एक वचन है। उद्वहंती में उद वह क्षत्रिय और नी प्रत्यय है। गयो में या धातु लिट लकार प्रथम पुरुष एक वचन है। वे पथुमति में वे पथुः अस्यास्तिथि वे पथुमति बहुव्रीहि समास है। और इसी प्रकार से मार्ग चल व्यतिर आकुलिता में सप्तमी तत्पुरुष का प्रयोग किया गया है। मार्गे अचलः मार्गचलः तस्य व्यतिकरः मार्गचल व्यतिकरः। तेन आकुलिता मार्गचल व्यतिराकुलिता। अब इससे अगला श्लोक आप देखिए। अद्य प्रभृत्यः अवनत अवनतांगी तवास्मि दासः क्रीतस्तपोभिरिति वादिनी चंद्रमौलौ अह्नाय सा नियमजं क्लम उत्सर्ज उत्ससर्जः क्लेशः फलेन हि पुनर्नवतां विद्यते। इति ही कालिदास कृतो kumarsambhave पंचम सर्गः। तो इसका अन्वय देखिए बच्चों। अवनतांगी ही अद्य प्रभृति ही तपोभिः कृत तव दासः अस्मि चंद्रमौल इति वादिनी सा अह्नाय नियमजं क्लम उत्ससर्ज ही क्लेशः फलेन पुनः नवतां विद्यते। तो वो कह रहे हैं अब जो भगवान शिव हैं वो क्या कह रहे हैं, हे अवनतांगी, विनम्र अंगों वाली। किसके लिए प्रयुक्त हुआ है ये? पार्वती के लिए। हे अवनतांगी, हे विनम्र अंगों वाली पार्वती, अद्य प्रभृति ही तपोभिकृतः तव दासः अस्मि। तो अद्य है प्रभृति, आज से लेकर तपोभि तप से कृतः खरीदा हुआ चंद्रमौलौ, ये जो तव दासः तुम्हारा मैं दास हो गया हूँ। चंद्रमौलो इति वादिनी सा, जो चंद्रमौलो यानी चंद्रमा जिनके सिर पर विराजमान है, ऐसे भगवान शंकर इति वादिनी, ऐसा कहने पर अनहाय शीघ्र ही नियमजम क्या करे, अपनी जो व्रत से उत्पन्न, जो नियम व्रत उन्होंने धारण कर रखा था उससे उत्पन्न क्लममम क्लेश को उत्सर्ज उन्होंने त्याग दिया। अर्थात जो तपो तप करने के पश्चात उन्हें क्लेश हुआ था या जो थकान हुई थी उसकी थकान दूर हो गई। जब क्या कहा गया कि जो शिव है उन्होंने कहा कि हे विनम्र अंगों वाली पार्वती, आज से लेकर मैं तप से खरीदा हुआ तुम्हारा सेवक हो गया हूँ। ऐसा भगवान शंकर के इस प्रकार कहने पर वह उन जो पार्वती थी वो शीघ्र ही नियमजम जो व्रत से या तप से उनके क्लमम जो क्लेश उत्पन्न हुआ था, थकान उत्पन्न हुई थी, उसको उन्होंने उत्सर्ज त्याग दिया या वो उस थकान को भूल गई। क्यों भूल गई बच्चों? ही क्योंकि जो क्लेशः फलेन पुनः, जो कष्ट के फल के जो कष्ट प्राप्त किया है उसके फलेन फल के के प्राप्त होने पर पुनः नवताम विद्यते, फिर से वो चीज़ नया रूप ले लेती है या नए रूप को धारण कर लेती है। तो वो अपनी थकान क्यों भूल गई? क्योंकि फल की प्राप्ति होने पर क्लेश जो है, थकान जो है, नया रूप धारण कर लेता है। अर्थात वो जो थकान थी वो ख़त्म हो जाती है। क्यों? क्योंकि उनको अपने तप का फल प्राप्त हो गया होता है। इसी प्रकार से जो पार्वती हैं उनको अपने तप का जब फल प्राप्त हो गया तो उनकी थकान ने एक नया रूप धारण कर लिया, अर्थात वो उस तपस्या को भूल गई। क्यों भूल गई बच्चों? क्यों? क्योंकि भगवान शिव ने स्वयं प्रकट होकर के ये उन्हें कहा कि आज से मैं तप के द्वारा, जो आपने तप किया है इतना कठिन या कठोर, उस तप के से खरीदा हुआ तुम्हारा दास हो गया हूँ, सेवक हो गया हूँ। तो फिर से एक बार अर्थ देख लीजिए। हे अवनतांगी, हे विनम्र अंगों वाली पार्वती, अद्य प्रभृति आज से लेकर के तुम्हारे तपोभी तप के द्वारा कृतः खरीदा हुआ मैं तुम्हारा दास, दासः अस्मि, तव दासः अस्मि, तुम्हारा दास हो गया हूँ। चंद्रमौलो इति, ऐसा चंद्र जिनके मस्तक पर विराजमान है, ऐसे भगवान शंकर ने, शिव ने इति वादिनी ऐसा कहा तो क्या हुआ? अनहाय शीघ्र ही नियमजम, जो व्रत से उत्पन्न क्लमम थकान थी या क्लेश था, उसको उत्सर्ज उन्होंने पार्वती ने त्याग दिया। क्यों त्याग दिया बच्चों? ही क्योंकि क्लेशः जो कष्ट है वो फलेन, जब फल प्राप्त हो जाता है तो पुनः नवताम विद्यते, फिर से उस व्यक्ति में नवीनता को ला देता है, अर्थात वो उस प्रयासों को भूल जाता है। जब कब? जब उसे फल की प्राप्ति हो जाती है। तो यहाँ भगवान शिव ने प्रकट होकर न केवल जाती हुई पार्वती को रोका, अपितु उससे क्षमा याचना भी की। स्वयं को पार्वती की तपस्या के द्वारा खरीदा हुआ दास बताया। उनके ऐसा कहने पर पार्वती अपनी तपस्या के संपूर्ण कष्ट, जितने भी कष्ट उन्हें तप को करने में प्राप्त हुए थे, उन सभी को भूल गई और प्रसन्न हो गई। यहाँ बच्चों ये बात उल्लेखनीय है कि महाकवि कालिदास ने अपने काव्यों एवं नाटकों में सर्वत्र नारी शक्ति को पुरुष से बढ़कर बताया है। कालिदास के नायक प्रायः सभी ग्रंथों में अपनी नायिकाओं के समक्ष नतमस्तक होते हुए ही प्रदर्शित किए गए हैं। अभिज्ञान शाकुंतलम का नायक दुष्यंत भी हमें शकुंतला के समक्ष क्षमा याचना करता हुआ दिखाई देता है, जबकि यह शकुंतला के चरणों में गिरकर कहता है, सुतनु हृदयात अहिर्शंकया। इस जगह पर यह प्रतीत होता है कि वहाँ पर भी शकुंतला नाटक में भी दुष्यंत जो शकुंतला है, नायिका है, उससे क्षमा याचना कर रहा है। और यहाँ पर भी वही चीज़ प्रदर्शित हुई है कि भगवान जो चंद्रमौली हैं, उन्होंने पार्वती से कहा कि मैं आज से तुम्हारे तप से खरीदा हुआ तुम्हारा दास हो गया हूँ। क्लेशः फलेन ही पुनर्नवताम विद्यते। ये एक सूक्ति है जिसका अर्थ यह है कि फल की प्राप्ति होने पर क्लेश नया रूप धारण कर लेता है, अर्थात वह क्लेश के रूप में न रह कर के आनंद के रूप में परिणित हो जाता है और उस अवस्था में व्यक्ति दुख को भूल जाता है। इस श्लोक में बच्चों विशेष कथन का सामान्य कथन से समर्थन किया गया है, इसलिए यहाँ अर्थांतरन्यास अलंकार है। और छंद जैसा कि मैंने आपको बताया है कि महाकाव्य का जो सर्ग होता है उसमें अंतिम श्लोकों में छंद को बदलना आवश्यक होता है। ये महाकाव्य का लक्षण भी है। उसी को घटित करते हुए यहाँ कालिदास ने अंतिम जो श्लोक हैं दो, उनमें वसंत तिलका छंद का प्रयोग किया है। और इससे पूर्व के जितने भी श्लोक हैं एक से लेकर के चौरासी तक के, उनमें वंशस्थ छंद का प्रयोग हुआ है। तो इसलिए यहाँ वसंत तिलका छंद है जिसका लक्षण है उक्ता वसंत तिलका तब झा जगो वह। वादिनी में वद धातु और निनी प्रत्यय है और अवनतांगी में अवनतम अंगम यस्या सा अवनतांगी बहुव्रीहि समास है। चंद्रमौलव में भी बहुव्रीहि समास है। इस प्रकार बच्चों ये जो कुमार संभव का पंचम सर्ग है, जो कि आपके पाठ्यक्रम में प्रथम वर्ष के पाठ्यक्रम में निर्धारित किया गया है, वो आज समाप्त होता है। और आशा करती हूँ कि आपको इस कुमार संभव के सभी श्लोकों के अर्थ समझ में आ गए होंगे। अब अगली कक्षा में हम नई कोई पुस्तक जो आपके पाठ्यक्रम में निर्धारित है उसका अध्ययन करना प्रारंभ करेंगे।